इस दुनिया में रहता कोई भी इंसान क्यों ना हो वो लाइफ के इन तीन में से ही किसी एक स्टेज पर होगा जो है aspire, success या failure stage और ये तीनों stage हमारी life में repeat होते ही रहेंगे aspire stage वो है जब हम कुछ अचिव करने के रास्ते पर हो success stage मतलब हमने जो चाहा था वो अचिव कर लिया हो और failure stage मतलब हम aspire से success तक पहुंचने में fail हो जाए इन तीनों स्टेच पर एक चीज जो हर वक्त हमारे साथ मौजूद होती है वो है हमारा एगो और यही एगो ही हमारा सबसे बड़ा दुस्मन होता है जैसे गुसा और हसी इंसान के चेहरे पर दिखता है उसी तरह एगो भी इंसान के बिहवियर में दिख जाता है आज तक जितने भी लोग genuinely अपने काम के दम पर world famous हुए है उनको आप देख लो वो confidence जरूर होगे लेकिन इगोिस्टिक कभी नहीं होगे confidence और इगो में बहुत बड़ा अंतर है जो मैंने सिव खेरा से सुना था कि confidence without humility is arrogance यानि कि विनम रता के बिना आत्मविश्वास कमंड है इगो है पर अच्छी बात तो ये है कि हम इस इगो को कुछ techniques के जरीए control कर सकते हैं जिससे वो हमारे रास्ते में ना आए और हम जो चाहे वो achieve कर पाए stage number one is aspire ये वो stage है जब हम कुछ बड़े और better goals achieve करना चाहते हो जैसे कोई government exam की preparation कर रहा होता है तो कोई अपने audition के लिए clips बना रहा होता है या कोई जो अपना business plan तयार कर रहा होता है ये शुरुआती दोरी सबसे मुस्किल होता है क्योंकि कोई भी काम की शुरुआत में हम excited भी होते हैं और थोड़ा बहुत nervous भी पर हम अपनी nervousness को चुपाने के लिए जो बड़ी बड़ी बाते करने लगते हैं वो ही हमारा सबसे बड़ा weak point है बड़ी बड़ी बाते करना बहुत ही आरसान है क्योंकि actual work की बज़ाए सिर्फ बाते करके हम बहुत ही कम effort से ही लोगों का attention और appreciation पा सकते हैं पर real work की बीना सिर्फ बाते करके लोगों से तालिया और तारिप सुनने की हमारी भूख ही एक जुल में हमारा ego है बाते तो सब कर सकते हैं इवन एक पागल भी किसी भी topic पर कई घंटों तक बाते कर सकता है पर आज की दुनिया में जो rare है वो है silence ज्यादा बोलने से और ज्यादा सोचने से आपकी energy destroy होती है और starting में ही energy destroy हो जाने से आप work start नहीं कर सकते और वैसे भी ज्यादा सोचने से आपका ego एक imaginary audience तयार करता है जिससे आपको लगता है कि दुसरे लोग आपको ही देखते है और आपके बारे में ही सोचते है पर हकीकत में ऐसा नहीं होता author ने example दिया है कि एक teenager ने एक week के लिए अपनी class miss की क्योंकि कुछ दिनों पहले school के canteen में उनके paint पर juice गिट गया था जिससे वो सर्म के मारे school नहीं गया क्योंकि उसके ego ने एक imaginary audience बना ली कि school में सब उनके बारे में ही सोचते होगे और उनकी ही बाते करते होगे लेकिन हकीकत तो ये थी कि school में दूसरे दिन किसी को वो incident याद भी नहीं था इसलिए याद रखिए कि आपको जितना लगता है उतना लोग आपके बारे में नहीं सोचते stoicism में एक word है युथिमिया यानि कि external चीजों से distracted हुए बिना अपने path पर आगे बढ़ना आज social media apps और breaking news ने लोगों के attention span और काम पर focus करने की ability को destroy कर दिया है Ford company के founder Henry Ford ने का था कि आपकी reputation आपने जो किया है उसके आधार पर build होती है ना कि आप जो करने वाले हो और वेसे भी talent सिर्फेक starting point है आपने खुद देखा होगा कि कई लोग talented होने के बावजूद भी वो उस talent में से ज्यादा कुछ build नहीं कर पाते क्योंकि उनका ego उन्हें किसी ना किसी तरह डरा के रोकने की कोसिस करता है स्टीव जोब्स कहते थे कि जब तक आप लोगों को दिखाओगे नहीं तब तक लोगों को पता ही नहीं चलेगा कि उनको क्या चाहिए आपका talent भी एक product की तरह है जब तक आप उसे represent नहीं करोगे तब तक लोगों को पता नहीं चलेगा कि उनको ऐसा भी कुछ चाहिए कि जब आप practice नहीं कर रहे होते तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई ज़रूर practice कर रहा होगा और जब आप उनसे मिलोगे तो वो जीत जाएगा इसलिए no matter आप कितने भी talented क्यों ना हो अगर आगे बढ़ना चाहते हो तो aspire stage पर ही अपने ego को इस दो तरीकों से कंट्रोल करना सीख लो नमबर वन हमेशसा student बनके सीखते रहो और नमबर डू कम सोचके और actions ज्यादा लेके अपने craft को continuous practice के जरिये improve करते रहे सेकेंड है success stage जब aspire stage पर हम अपने ego को कंट्रोल कर ले और अपने work पे ध्यान दे तो definitely हमें success मिलेगा जैसे success मिलने से हमारी ताकत बढ़ती है उसी तरह हमारे ego की भी ताकत बढ़ी होती है इसलिए वो हमें दूसरे तरीकों से पीछे धकेलने की कोसिस करेगा success मिलने पर distraction बहुत आएंगे interviews, award functions, reporters, parties ये सब distraction आपको आपके actual work से दूर ले जाने की कोसिस करेंगे जो आपके ego को बहुत पसंद है क्योंकि public appreciation जो मिलेगा पर वो काम को हरम में सा याद रखिये जिसके कारण आज आप ये सब कुछ देख पा रहे हो क्योंकि वो ही आपकी actual values है अपनी core values और work से दूर होगे सिर्फ मोजसो करने का क्या result आ सकता है वो आप विजे मालिया से खुदी सीख सकते हो world famous warrior and mongol emperor जंगिस खान अपने बेटों से कहते थे कि अगर तुम अपने ego को निगल नहीं सकोगे तो तुम lead नहीं कर पाओगे वो कहते थे कि दुनिया का कितना भी उचे से उचा पहाड क्यों ना हो उस पर रहने वाला जानवर जब उस पहाड की चोटी पर खड़ा हो जाए तब वो जानवर उस पहाड से तो उचा ही होता है जैसे success पाना मुस्किल है उसी तरह वहाँ पर टिक पाना भी उतना ही मुस्किल है इसलिए हमें हमें सा अपनी identity small रखनी चाहिए और student बनके सीखते और improve करते रहना चाहिए author कहते है कि जब भी कोई companies या entrepreneur से पूछा जाता है कि आप क्या करने वाले हो तो वो कहते है कि वो दुनिया को बदलने वाले है जो की सही भी है पर actual में जो companies ने अभी दुनिया को बदल दी है वो companies अपनी core values और customer centric execution से start हुई थी जैसे YouTube टीवी replace करने के लिए नहीं और सिर्फ funny clip share करने के लिए बनाया गया था पर आज जो इसका growth है वो सिर्फ उनके vision की बज़े से नहीं पर अपनी identity small रखके और small detail improvement नहीं उन्हें आज number one video sharing company in the world बना दी है no doubt आप बड़ा सोचे पर उसे पाने के लिए इतने small और detailed steps लेके execute करे कि वो आपका dream सिर्फ dream ना रहे और reality में convert हो जाए अपनी identity small रखने का मतलब है अपने आप से कहते थे कि master तुम सोबर बने रहो और अपनी popularity और अपने पास पड़े धन से कभी भी धोखा मत खाओ बस जिस चीज के लिए तुम जाने गए हो वो चीज करते ही जाओ Ryan Holiday कहते है कि जो real में successful लोग है वो modest life जीते है, normal घरों में रहते है और simple कपड़े पहनते है इसका मतलब यह नहीं है कि उनको luxurious life जीना नहीं आता पर वो simplicity के जरीए अपनी core values और standards को ज्यादा importance देते है मौहमद अली कहते थे कि जब आप मेरे जितने great होगे तब humble बने रहना बहुती मुश्किल है क्योंकि वो मानते थे कि आज की दुनिया में confidence, skill और talent से भी ज्यादा जो चीज रेर है वो है self awareness and humility इसलिए जब भी आपको success मिले तो उसे बरकरार रखने के लिए humble बने रहो और ख्वाबों की दुनिया में खूत की stories गुन गुनाने की बजाए बरस अपना mean काम करते रहे क्योंकि success मिलने पर events, cameras और sport light लोगों को ज्यादा आकरसेद करती है और अपने core work से दूर ले जाती है इस book का last part है failure कोल भी काम में fail होना आम बात है अपने ego को control में रखने के बावजूद भी हम fail हो सकते हैं पर वो failure time में हम क्या करते हैं वो ही सबसे ज़्यादा important है Detroit Red नाम के लड़के को 10 साल के लिए जहल में डाल दिया गया क्योंकि उनके उपर चोरी, smuggling, drugs, हथियारों की हेरा फेरी और खून के आरोब थे वो ना तो किसी को मारने से डरता था ना तो खुद मरने से और उनके पास उनकी खुद की gang भी थी जो ये सब काम करती थी जब उसे जहल में डाल दिया गया तो उसने आम केदियों की तरह बैठे रहने की बज़ाए जहल में ही सीखना स्टार्ट किया क्योंकि चाहे वो कुछ भी क्यों ना कर ले, वो वहाँ से निकल पाने वाला नहीं था इसलिए उसने समझदारी से जो कर सकता था वो किया जहल की लाइबरेरी में ही उसने religion, history और philosophy के उपर कई सारी books पड़ी उसने तो dictionary भी अपने हाथों से cover to cover लिखना स्टार्ड किया जिससे उसने कई सारे नई words सीखे और जब तक वो जेल में रहा तब तक उसने अपने free time में हमेशा reading के जरीए कुछ ना कुछ नया सीखा इस time को effectively use करने के कारण ही वो लड़का आगे जाके American minister और social activist बना जिने लोगबाद में Malcolm X के नाम से जानने लगे जो अमेरिका में कई सारे human rights के लिए लड़े थे The 48 Laws of Power के author Robert Greeney इस घटना को alive time, dead time केते हैं कि हमारे जीवन में दो ही तरीके का time होता है alive time या dead time alive time मतलब जब आप सीखते हो या अपनी हर एक second को अच्छे कामों में utilize करते हो और dead time वो है जब आप दूसरों को blame करते हो और कुछ किये बिना ही लगके भरों से बैठे रहते हो Malcolm X ने जेल में बिताई हर एक second को books read करके alive time बना दी जब reporters उनकी college के बारे में पूछते थे तो वो जेल को ही अपनी college बताते थे क्योंकि वहीं से उनका transformation हुआ था इस तरह हमारे पास भी हर वक्त दो choices होती है कि हम कौन सा time पसंद करना चाहते है alive time या date time waiting line में सिर्फ खड़े रहना date time है पर audiobooks सुनना या कुछ calls कर लेना या notes लिख लेना alive time है जब आप बार-बार fail हो रहे हो तो आपने time को alive time बनाओ और मेनत करते ही रहो आप ज़रूर सफल होगे क्योंकि Ryan Holiday का मानना है कि कुछ घिलाडी air से भी होते है जो अपना best performance देने के बाद भी लोगों की तालिया सुनने नहीं रुपते क्योंकि वो जानते है कि ये तालिया स्टेडियम के बिच खेलने से नहीं पर जब सब मजे कर रहे थे तब लोगों के appreciation की परवा किये बिना ही अकेले की हुई practice से आई है Ryan Holiday training को sweeping से relate करते है कि सिर्फ एक बार ही floor sweep करने से floor हम्मेशा के लिए clean नहीं रहता उस पर हर रोज dirt आएंगी ही इसलिए हमें उसे clean रखने के लिए हर रोज सफाई करनी पड़ेगी और वही चीज आपके talent के साथ भी है कि सिर्फ एक बार practice करने से कुछ नहीं होने वाला उस talent को जमकाने के लिए आपको हर रोज उस पर एक sweeper की तरह सफाई करनी पड़ेगी practice के जरीए अपने talent को जमकाना पड़ेगा नहीं तो उस पर जंग लग जाएगा ego is the enemy काफी अच्छी बूख है जो एक leader, athlete, entrepreneur, designer और हर वो एक creative person को रीड करनी चाहिए जो इस 21st century में दूसरों से अलग बनके आगे बढ़ना चाहते हो अगर आप इस book को रीड करना चाहते हो तो इसकी link में ने description में दे दी है जहांसे आप इस book को खरीद के रीड कर सकते हो धन्यवाद